Hi guys, welcome back to my channel Shreya vlogs. आज हम बनाने जा रहे हैं CHICKEN CURRY। यहाँ पे मैंने 800 ग्राम्स चिकन यूज़ किया है, जिसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। और इसके साथ ही हम यूज़ करने वाले हैं अनियन, जो कि मैंने यहाँ पे 400 ग्राम्स लिया और इसे अच्छे से थिनली चॉप कर लिया है। और इसके साथ ही हमें ज़रूरत होगी टोमेटो, जो मैंने थ्री टोमेटो यूज़ किया है, bay leaves, six to seven green chilli, ginger and garlic. मसाले यहाँ पे मैं यूज़ करने वाली हूँ कोरिएंडर पाउडर, जो कि थ्री स्पून लिया है, black pepper one spoon, chicken masala two spoon, red chilli one spoon, turmeric powder. यहाँ पर मैं सबसे पहले गैस ऑन कर रही हूँ और एक कढ़ाई चढ़ाते हैं। वैसे तो आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, बट यहाँ मैं नॉनवेज के लिए मस्टर्ड ऑयल प्रेफर कर रही हूँ। और मैंने यहाँ पे अराउंड 150 फिफ्टी ml मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है। जैसे ही ऑयल हल्का गर्म हो जाए तो इसमें हम red chilli powder and turmeric powder दोनों को ऐड कर दें और अच्छे से मिक्स कर लें। एक बार ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो यहाँ पे हम bay leaves, green chilli, garlic and ginger सबको ऑयल में ऐड कर लेते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके पाँच मिनट तक सौटे करते हैं। ये अच्छे से सौटे हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैंने जो अनियन थिनली चॉप करके रखा था, सारे अनियन को मैं यहाँ पे ऑयल में ऐड कर रही हूँ। अनियन को यहाँ पे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सा कलर चेंज होने तक इसको भुनना है। इसको अच्छे से मिक्स कर ले। जैसा कि आप देख सकते हैं अनियन हल्का कलर चेंज हो चुका है। तो यहाँ पे अब हम ऐड करने जा रहे हैं टोमेटो, जिसको मैंने क्यूब्स में काट लिया। आप चाहे तो किसी भी शेप में काट सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर ले और मिक्स करके यहाँ पे हमें टमाटो को तब तक कुक करना है जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए।
गाइस, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसे पाँच मिनट तक ऐसे ही कुक करें। पाँच मिनट हो गया और ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है तो हम यहाँ पे अपना चिकन ऐड कर रहे हैं। जैसा कि हमने चिकन ऐड कर लिया है तो साथ ही हम अब सॉल्ट भी ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं around 4.5 teaspoon salt use कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के हिसाब से सॉल्ट को ऐड कर सकते हैं। सॉल्ट ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लें। एक बार अच्छे से मिक्स हो जाए तो यहाँ पे हम लिड से इसे कवर करके अराउंड 15 मिनट्स तक ऐसे ही कुक करेंगे। आफ्टर 15 मिनट्स मैं यहाँ पे लिड हटा के चेक कर रही हूँ। आप देख सकते हैं मैंने उस समय कुछ भी वाटर ऐड नहीं किया था, बस ये स्टीम होकर के जो भी वाटर इसमें ऐड हुआ है इसी से हम इसको पकाने वाले हैं। यहाँ मैं चेक कर रही हूँ कि चिकन अच्छे से पका है कि नहीं, तो अभी ये अच्छे से नहीं पका है, इसे और टाइम चाहिए। तो मैं इसे अच्छे से एक बार मिक्स करके वापस से लिड कवर करके फॉर अनदर 15 मिनट ऐसे ही कुक होने दूँगी। आफ्टर 15 मिनट्स मैं वापस से लिड को हटा के चेक कर रही हूँ। यहाँ पे चिकन अच्छे से पक चुका है और ग्रेवी पहले से थिक भी हो गई है। एक बार इसे मिक्स कर लें। आप देख सकते हैं कि चिकन अच्छे से पक चुका है और यहाँ पे अब मैं सारे मसाले को ऐड करने जा रही हूँ। तो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ coriander, black pepper and chicken masala. सारे मसालों को मिक्स कर लें। एक बार ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम लिड से इसे कवर करके अनदर 15 मिनट तक ऐसे ही कुक होने देंगे। आफ्टर 15 मिनट्स मैं वापस से लिड हटा के चेक कर रही हूँ। आई होप आप देख सकते हैं कि कितना यम्मी दिख रहा है। ये दिखने के साथ साथ उतना ही टेस्टी लग भी रहा है।
आप एक बार इसे ज़रूर घर में ट्राई करें एंड अपने फैमिली मेम्बर्स को ज़रूर खिलाएँ। यहाँ पे गैस को स्विच ऑफ़ करके मैं यहाँ पे गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ चिकन कितना डिलीशियस लग रहा है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें एंड अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक दें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।